सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल Treasure Of Study और लेटेस्ट नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को दबाएँ।
दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम इंडियन पॉलिटी और कॉन्स्टिट्यूशन का पार्ट टू करने वाले हैं। पार्ट वन हम पहले कर चुके हैं। अगर आपने वह वीडियो नहीं देखा है तो आप ऊपर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके वो देख सकते हैं। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम अगले सौ क्वेश्चन करने जा रहे हैं। सौ हम पहले वीडियो में कर चुके हैं, तो शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में सम्मिलित नीति निर्देशक तत्वों की प्रेरणा हमें किस संविधान से प्राप्त हुई? तो जो नीति निर्देशक तत्व हैं वो आयरलैंड के संविधान से लिए गए। ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द भारत के संविधान के उद्देशिका में नहीं है? तो लोक कल्याण जो शब्द है वो भारत के संविधान की उद्देशिका में नहीं है, जबकि समाजवादी, प्रभुत्व संपन्न और पंथनिरपेक्ष ये तीनों उसकी उद्देशिका में सम्मिलित हैं। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान की संविधान सभा की प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे doctor B R Ambedkar, doctor Bhimrao Ambedkar. C option इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, संविधान की प्रारूप समिति के समक्ष प्रस्तावना का प्रस्ताव किसने रखा? तो ये प्रस्तावना का प्रस्ताव किसने रखा था? जवाहरलाल नेहरू ने। ये ऑप्शन इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान की संघीय शक्ति समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो वो कौन थे? जवाहरलाल नेहरू। ऑप्शन सी इसका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, संविधान सभा के लिए चुनाव कब संपन्न हुए? तो 1946 1946 में संविधान सभा के लिए चुनाव संपन्न हुए थे। अगला क्वेश्चन है, हमारे संविधान में मूल अधिकार किस संविधान से प्रेरित हैं? तो अमेरिका के संविधान से मूल अधिकार लिए गए हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत के नागरिकों को कितने प्रकार की नागरिकता प्राप्त है? तो भारत के नागरिकों को एक प्रकार की नागरिकता प्राप्त है। अगला क्वेश्चन है, नीति निर्देशक तत्वों को कार्यान्वित करने के लिए क्या मूल अधिकारों का हनन हो सकता है? बताना है आपको क्या हो सकता है, नहीं हो सकता। तो हाँ, विवादग्रस्त है, नहीं कुछ का। तो डी ऑप्शन इसका सही आंसर होगा। कुछ कंडीशंस में राष्ट्रपति मूल अधिकारों पर रोक लगा सकता है, एक कुछ इमरजेंसी के टाइम में। अगला क्वेश्चन है, भारत के संविधान में अंतर्राष्ट्रीय सुरक्षा को प्रोत्साहन देना सन्निहित है। ऑप्शन बी, राज्य के नीति निर्देशक तत्व में।
अगला क्वेश्चन है, नीति निर्देशक सिद्धांत है, वाद्ययोग नहीं है। अगला क्वेश्चन है, समान कार्य के लिए समान वेतन भारत के संविधान में सुनिश्चित किया गया एक कौन सा किसका अंग है? तो यह है राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों का अंग है, समान वेतन समान आय। अगला क्वेश्चन है, विदेशी देशों के सभी राजदूतों का कमिश्नर के प्रत्यय पत्र किसके द्वारा प्राप्त किए जाते हैं? तो प्राप्त किए जाते हैं राष्ट्रपति के द्वारा, यानी प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया। अगला क्वेश्चन है, किसने उच्चतम न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश तथा कार्यवाहक राष्ट्रपति दोनों ही पदों को सुशोभित किया है? यानी कौन से ऐसे कार्यवाहक राष्ट्रपति रहे हैं जो हमारे उच्चतम न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश भी रह चुके हैं? तो मोहम्मद हिदायतुल्लाह ऐसे राष्ट्रपति रह चुके हैं। ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, किस प्रधानमंत्री के कार्यकाल के दौरान दो दो उप प्रधानमंत्री एक साथ नियुक्त हुए थे? तो मोरारजी देसाई के टाइम में दो प्रधानमंत्री को नियुक्त किया गया था। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन लोकसभा में विरोधी दल का नेता पद पर कभी नहीं रहा? तो मनमोहन सिंह जो है वो लोकसभा में कभी भी पद पर नहीं रहे। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य का उच्चतम विधि अधिकारी होता है? एडवोकेट जनरल जो होता है वो राज्य राज्य का विधि अधिकारी होता है। अगला है, कानूनी विषयों पर राज्य सरकार को कौन परामर्श देता है? तो एडवोकेट जनरल कानूनी विषयों पर राज्य सरकार को परामर्श देता है। भारत का सॉलिसिटर जनरल होता है, सॉलिसिटर जनरल एक प्रशासनिक अधिकारी होता है, गवर्नमेंट ऑफिशियल्स होता है। अगला क्वेश्चन है, संविधान की व्याख्या करने का अधिकार किसे प्राप्त है? तो सर्वोच्च न्यायालय को संविधान की व्याख्या करने का अंतिम अधिकार होता है। अगला क्वेश्चन है 121, जब राष्ट्रपति एवं उपराष्ट्रपति का पद खाली हो तो भारत के राष्ट्रपति के पद पर कौन होता है? तो भारत का मुख्य न्यायाधीश यानी चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया। और वर्तमान में हमारे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया कौन है? एस ए बोबडे यानी शरद अरविंद बोबडे। अगला क्वेश्चन है, राज्यपाल राज्य में किसका प्रतिनिधि होता है? तो राज्यपाल राष्ट्रपति का प्रतिनिधि होता है। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रपति किसकी सलाह पर किसी राज्य के राज्यपाल की नियुक्ति करते हैं? तो राष्ट्रपति प्रधानमंत्री की सलाह पर उनके परामर्श से राज्यपाल के राज्य की नियुक्ति करते हैं। अगला क्वेश्चन है, राज्य की कार्यपालिका शक्ति किसमें निहित होती है? तो राज्यपाल में राज्य की कार्यपालिका शक्ति निहित होती है। अगला क्वेश्चन है, किसको हटाने का प्रावधान संविधान में नहीं है? तो गवर्नर यानी राज्यपाल को हटाने का प्रावधान संविधान में नहीं है।
अगला क्वेश्चन है, सर्वोच्च न्यायालय किस संस्था का निरीक्षण कर सकता है? तो सर्वोच्च न्यायालय अधीनस्थ न्यायालय का निरीक्षण कर सकता है। अगला क्वेश्चन है, राज्य की विधानसभा के सत्रावसान के आदेश किसके द्वारा दिए जाते हैं? तो राज्य के राज्यपाल के द्वारा यानी गवर्नर के द्वारा सत्रावसान के आदेश दिए जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, योजना आयोग एक है, क्या है? असंवैधानिक निकाय। अगला क्वेश्चन है, योजना आयोग का स्वरूप क्या है? परामर्शदाती संस्था। लेकिन अभी मोदी गवर्नमेंट ने 2015 में योजना आयोग के स्थान पर क्या बना दिया है? नीति आयोग। और इस नीति की फुल फॉर्म क्या है? National Institute of Transforming India. अगला क्वेश्चन है, पंचवर्षीय योजना का अंतिम अनुमोदन देता है राष्ट्रीय विकास परिषद। अगला क्वेश्चन है, योजना आयोग किस क्षेत्र में कार्य करता है? भारतीय अर्थव्यवस्था के क्षेत्र में कार्य करता है। अगला क्वेश्चन है, भारत में पंचवर्षीय योजना बनाने की जिम्मेदारी किसकी है? तो योजना आयोग की जिम्मेदारी होती है। अगला क्वेश्चन है, केंद्र और राज्य के बीच धन के बंटवारे के संबंध में कौन राय देता है? वित्त आयोग राय दे देता है। अगला क्वेश्चन है, संघ लोक सेवा आयोग के सदस्यों की नियुक्ति कौन करता है? तो राष्ट्रपति यूपीएससी के सदस्यों की नियुक्ति करता है। अगला क्वेश्चन है, केंद्र और राज्यों के मध्य वित्त का बंटवारा किया जाता है वित्त आयोग की सिफारिश सिफारिश पर। ऑप्शन डी इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा संवैधानिक निकाय नहीं है? योजना आयोग संवैधानिक निकाय नहीं है। अगला क्वेश्चन है, प्रस्तावना का वह प्रावधान जो सभी वयस्क नागरिकों को मतदान मतदान का अधिकार प्राप्त करता है कहलाता है प्रजातंत्र। अगला क्वेश्चन है, संघात्मक शासन व्यवस्था को सर्वप्रथम किस देश ने अपनाया? तो कनाडा ने सबसे पहले इसे अपनाया। अगला क्वेश्चन है, भारत का संविधान भारत को कैसे वर्णित करता है? भारत का संविधान भारत को एक राज्यों के संघ के रूप में वर्णित करता है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में राज्य के नीति निर्देशक तत्व ग्रहण किए गए हैं किस, कौन से देश के संविधान से? आयरलैंड के संविधान से। मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है, राज्यसभा के सदस्यों को नामित करने का अधिकार निम्नलिखित में से किसको है? तो राष्ट्रपति को यह अधिकार होता है, वह राज्यसभा के बारह सदस्यों को नामित कर सकता है। अगला क्वेश्चन है, राज्यसभा के लिए नामित प्रथम फिल्म अभिनेत्री कौन थी? तो नरगिस दत्त राज्यसभा के लिए नामित प्रथम फिल्म अभिनेत्री थी। अगला क्वेश्चन है, लोकसभा का अस्थायी अध्यक्ष किसके द्वारा नियुक्त किया जाता है? तो राष्ट्रपति के द्वारा लोकसभा का अस्थायी अध्यक्ष नियुक्त किया जाता है और स्थायी जो अध्यक्ष है वो लोकसभा सदस्यों के द्वारा नियुक्त किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संसद के दोनों सदनों के संयुक्त अधिवेशन का सभापतित्व कौन करता है? तो लोकसभा अध्यक्ष यानी स्पीकर करता है। अगला क्वेश्चन है, लोकसभा में किसी विधेयक को धन विधेयक के रूप में कौन प्रमाणित करता है? तो लोकसभा अध्यक्ष जो होता है वो ये बताता है कि कौन सा विधेयक धन विधेयक है या नहीं है। इसका पूरा अधिकार इसी को होता है, लोकसभा स्पीकर को। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस समिति का पदेन अध्यक्ष लोकसभा अध्यक्ष होता है? तो नियम समिति का जो पदेन अध्यक्ष होता है वो लोकसभा अध्यक्ष होता है। अगला क्वेश्चन है, यह विधेयक धन विधेयक है या नहीं, इसका निर्णय कौन करता है? तो इसका निर्णय करता है लोकसभा अध्यक्ष। ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, संसद के दोनों सदनों के संयुक्त अधिवेशन को कौन बुलाता है? तो ये कौन बुलाता है? राष्ट्रपति बुलाता है इनको। ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, प्रथम स्पीकर जिसके खिलाफ लोकसभा में अविश्वास प्रस्ताव लगाया गया वो कौन थे? K S Hegde. Important question है। अगला क्वेश्चन है, लोकसभा महासचिव जो लोकसभा सचिवालय का प्रमुख होता है किसके द्वारा नियुक्त किया जाता है? तो वो नियुक्त किया जाता है स्पीकर के द्वारा यानी अध्यक्ष के द्वारा। अगला क्वेश्चन है, लोकसभा के प्रथम उपाध्यक्ष कौन थे? अनंत संयम अयंगर। और अध्यक्ष कौन थे? यानी ये तो हो गए डिप्टी स्पीकर, और स्पीकर कौन थे? G V Mavalankar. Important question है ये वाला। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन लोकसभा का नेतृत्व करता है? तो प्रधानमंत्री लोकसभा का नेतृत्व करता है। अगला क्वेश्चन है, संघीय मंत्रिपरिषद का अध्यक्ष कौन होता है? तो प्रधानमंत्री होता है इसका भी। अगला है, प्रधानमंत्री को उसके पद की गोपनीयता की शपथ कौन दिलवाता है? राष्ट्रपति जो होता है वो उसके गोपनीयता के पद की शपथ दिलवाता है। अगला क्वेश्चन है, भारत का प्रधानमंत्री ऑप्शन है नियुक्त होते हैं, मनोनीत होते हैं, चयनित होते हैं, निर्वाचित होते हैं। तो इसका सही आंसर होगा नियुक्त होते हैं। और ये नियुक्त किसके द्वारा किए जाते हैं? प्रेसिडेंट यानी राष्ट्रपति के द्वारा। अगला है, प्रधानमंत्री पद पर सर्वाधिक समय तक कौन आसीन रहा? तो जवाहरलाल नेहरू सबसे लंबे समय तक प्रधानमंत्री के पद पर रह चुके हैं।
अगला क्वेश्चन है, किस प्रधानमंत्री ने एक बार पद से हटने के पश्चात दोबारा पद संभाला था? तो इंदिरा गांधी ने एक बार पद से हटने के बाद दोबारा से पद संभाला था। अगला क्वेश्चन है, सबसे कम उम्र में पद पर प्रधानमंत्री के पद पर आसीन होने वाले व्यक्ति थे, वो कौन थे? राजीव गांधी। ये सबसे कम उम्र के प्रधानमंत्री बने हैं। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान का आप किस प्रकार वर्णन करेंगे? तो भारतीय संविधान जो है विश्व के सबसे विस्तृत संविधानों में से एक है। अगला है, भारत का संविधान मान्यता प्राप्त करता है धार्मिक एवं अल्पसंख्यक भाषाई अल्पसंख्यकों को। ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान को कौन सी व्यवस्था इंग्लैंड से ली गई है? तो इंग्लैंड से कौन सी ली गई है? संसदीय प्रणाली ली गई है। ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, कैबिनेट मिशन योजना के विषय में कौन सही नहीं है? तो पाकिस्तान की स्वीकृति। अगला है, भारतीय को वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस में सार्वभौम सत्ता सौंपने की योजना निम्न में से किस नाम से जानी गई? तो माउंटबेटन योजना के नाम से जानी गई। अगला क्वेश्चन है, मार्ले मिंटो सुधार का उद्देश्य क्या था? तो पृथक निर्वाचन प्रणाली मार्ले मिंटो सुधार का उद्देश्य था। अगला क्वेश्चन है, संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष कौन थे? तो सच्चिदानंद सिन्हा जो थे वो संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष थे, जबकि स्थायी अध्यक्ष कौन थे? Doctor B R Ambedkar. अगला है, संविधान सभा के स्थायी अध्यक्ष कौन थे? वो कौन थे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। अगला क्वेश्चन है, भारत में वैध प्रभुसत्ता निहित है। तो भारत में वैध प्रभुसत्ता निहित है संविधान में। अगला क्वेश्चन है, किस वाद ने संसद को मौलिक अधिकार में संशोधन का अधिकार दिया है? तो केशवानंद केशवानंद भारती विवाद ने दिया है। अगला क्वेश्चन है, संविधान के अंतर्गत बंदी प्रत्यक्षीकरण समादेश जारी करने का अधिकार किसमें निहित है? उच्चतम तथा उच्चतम न्यायालय दोनों में, यानी हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट दोनों को बंदी प्रत्यक्षीकरण समादेश रिट जो होती है वो जारी करने का अधिकार है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा मूल अधिकार नहीं है? तो संपत्ति का अधिकार जो है वो मूल अधिकार नहीं है। इसको पह, ये पहले मूल अधिकार में था लेकिन बाद में इसको हटा दिया गया। अगला क्वेश्चन है, भारत संविधान में किस अनुच्छेद में राज्य के नीति निर्देशक तत्वों का उल्लेख है? तो अनुच्छेद 36 से 51 यानी 36 से इक्यावन तक राज्य के नीति निर्देशक तत्वों का उल्लेख किया गया है। अगला क्वेश्चन है, संविधान का वह भाग कौन है जो संविधान के निर्माताओं के मस्तिष्क और उद्देश्यों को प्रतिबिंबित करता है? तो वह है राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत। अगला क्वेश्चन है, राज्य के नीति निर्देशक तत्वों में से किन किन प्रकार के सिद्धांत अनिर्णीत हैं? आर्थिक सिद्धांत, प्रशासनिक सिद्धांत, सामाजिक सिद्धांत। तो ये सभी जो सिद्धांत हैं वो नीति निर्देशक तत्वों में से अनिर्णीत हैं। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान का कौन सा अंग समाजवादी व्यवस्था स्थापित करने की प्रेरणा देता है? तो नीति निर्देशक तत्व देते हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत में संघ राज्यों का प्रशासन होता है राष्ट्रपति के द्वारा होता है। ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, भारत के संपरीक्षा एवं लेखा प्रणालियों का प्रधान कौन होता है? तो भारत का नियंत्रक एवं महालेखा गार जो होता है वो संपरीक्षा एवं लेखा प्रणालियों का प्रधान होता है। इंग्लिश में इनको क्या बोलते हैं? कैग, कंट्रोलर और ऑडिटर जनरल। अगला क्वेश्चन है, केंद्र सरकार ने व्यय को नियंत्रित करने की शक्ति किसमें निहित है? तो नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक में होती है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में वह कौन सा अधिकारी है जो भारत सरकार के वित्तीय लेन देन में लेखाकरण के लिए जिम्मेदार होता है? तो ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा, नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक। भारत का नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक किसके लिए मुख्य लेखागार तथा लेखा परीक्षक के रूप में काम करता है? तो संघ और राज्य सरकार के लिए, यानी ये स्टेट और केंद्र सेंट्रल में धन का बंटवारा करता है। अगला क्वेश्चन है, लेखा परीक्षण का मुख्य उद्देश्य किसके व्यंग पर नियंत्रण करना होता है? तो होता है कार्यपालिका के व्यय पर। अगला क्वेश्चन है, भारत के केंद्रीय स्तर पर लेखांकन और लेखा परीक्षण किसके अधिकार क्षेत्र में आता है? तो वो आता है नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक। अगला क्वेश्चन है, भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की नियुक्ति की अवधि कितनी होती है? तो वो होती है छः वर्ष या फिर पैंसठ वर्ष तक की आयु, जो भी पहले हो जाए, या तो वो पैंसठ वर्ष का हो जाए या उसके छः साल पूरे हो जाए, वो उसकी रिटायरमेंट एज होती है। अगला क्वेश्चन है, भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की नियुक्ति संविधान के किस अनुच्छेद के तहत की जाती है? तो वो की जाती है अनुच्छेद 148। अगला क्वेश्चन है, किस सेना सेवानिवृत्त नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक को वित्त आयोग का अध्यक्ष बनाया गया? तो ए के चंदा को बनाया गया था। अगला क्वेश्चन है, भारत का नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक अपना प्रतिवेदन देता है तो किसको देता है? राष्ट्रपति को देता है। अगला क्वेश्चन है, भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक द्वारा प्रस्तुत प्रतिवेदन के आधार पर कौन समिति कार्य करती है? तो लोक लेखा समिति कार्य करती है। अगला क्वेश्चन है, किस समिति के सदस्य राज्यसभा से नहीं लिए जाते? तो प्राकलन समिति के जो सदस्य होते हैं उनमें राज्यसभा का कोई प्रतिनिधि नहीं होता है। अगला क्वेश्चन है, कौन समिति विभिन्न विषयों पर चर्चा के लिए समय का निर्धारण करती है? तो कार्य सलाहकार समिति करती है। अगला क्वेश्चन है, संयुक्त प्रवर समिति में कितने सदस्य होते हैं? तो उसमें होते हैं पैंतालीस सदस्य होते हैं, फोर्टी फाइव। अगला क्वेश्चन है, लोकसभा किस समिति का पदेन सदस्य अध्यक्ष होता है? तो लोकसभा अध्यक्ष जो होता है वो नियम समिति का पदेन अध्यक्ष होता है। पहले क्वेश्चन कर चुके हैं। अगला क्वेश्चन है, सार्वजनिक लोक लेखा समिति में राज्यसभा के कितने सदस्य होते हैं? तो लोक लेखा समिति में राज्यसभा के कितने सदस्य होते हैं? सात होते हैं। अगला क्वेश्चन है, प्राकलन समिति में कितने सदस्य होते हैं? तो प्राकलन समिति में कितने सदस्य होते हैं? तीस होते हैं। अगला क्वेश्चन है, संसद की कितने प्रकार की समितियां होती हैं? दो प्रकार की होती हैं, स्थायी समितियां और तदर्थ समितियां होती हैं। ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा, उपयुक्त दोनों। अगला क्वेश्चन है, भारत में संसदीय समिति प्रणाली की शुरुआत निम्नलिखित में से किसकी सिफारिश पर किया गया? तो संसद की नियम समिति, ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के किस भाग में संघीय कार्य न्यायपालिका का उल्लेख है? भाग पाँच में। अगला क्वेश्चन है, संविधान के व्याख्याकार और संरक्षण कौन है? तो सर्वोच्च न्यायालय संविधान के व्याख्याकार व्याख्याकार और संरक्षण दोनों हैं, यानी सुप्रीम कोर्ट। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान की व्याख्या करने का मुख्य अधिकारी कौन है? सेम क्वेश्चन है, दूसरे तरीके से पूछा गया है। सर्वोच्च न्यायालय ही भारतीय संविधान की व्याख्या करने का मुख्य अधिकारी होता है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसके अंतर्गत भारत में सर्वप्रथम सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना हुई? तो रेगुलेटिंग एक्ट 1773 के अंतर्गत भारत में सुप्रीम कोर्ट की स्थापना हुई थी। अगला क्वेश्चन है, मूल रूप से संविधान में सर्वोच्च न्यायालय में मुख्य न्यायाधीश के अतिरिक्त कितने न्यायाधीश की व्यवस्था थी? तो ऑप्शन बी यानी सात। अगला क्वेश्चन है, उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों की संख्या में वृद्धि करने की शक्ति किसके पास होती है? तो किसके पास होती है? संसद के पास होती है।